जैए गुरुदेव ग्रामकधानी दिव्य प्रेरणामा जैए प्रवचन नवमू अनुग्रह अने आशिर्वादनी सरत पनते पहला सवने सत्बुद्धि मले सवनु कुल्यान थाये सवज्वल भविषयन हमार ग्यागरवदे ते विद्धिव्य भावना थी एक गायत्री महामंत्र अम्भूर्भू आश्वा तक्सवितुर्वारेन्यां भर्गोदेवस्य दीमाई दियोयोना प्रचोदया रामकथानी दिव्य प्रहलामा पुज्य गुडुदेवनू अध्भूत प्रवचन अनुग्रह औने आसिर्वादनी सरत्तो देवियोने भाईयो भगवान संकर पार्वति जीने भगवान रामनु चरित्र संबडावी रयाचे सारा चरित्र संबड़ियेची ए तो सारा वीचारों मलेचे खराप चरित्र संबडवाथी दुरगुणों आवेचे लोको गंदा पुष्थको वांचेचे औने ते प्रमाने पोते बनी जाएचे एविज पत ब्रस्तता तेमने अंदर प्रवेश करी जाएचे व्यक्ति जेऊं સांबडे एऊं विचारे अनि करेछे, ते तेवों जते बनी जाएचे रामायन रामचंद्रजिनू व्याख्यान नथी एमा तो सारू कुटुम केवी रिते बनावाए बारको केवा होए माता केवी होए खरमा सुख्षांती केवी रिते आवेच अब बद्दूज सिक्षन बरेलूँच एमा प्रवचन नहीं आचरण छे आचरण योग वसिस्थमा रामचंद्र जी वसिस्थ जीने कईयोंच के मारे सुकरूँजुए वसिस्थे उत्तर आपयोंच आचरण न चरित्र द्वारा सिक्षन आपूं ए बहुज मोटू सिक्षन चे प्राचेन कालनी परमपराओ रामायन जेवी जती जै कहता आत ते करीने पड़ बताव ता आजे रामायेनी कथाव एक सप्ता सुधी चालेचे रामायेनने मन्नो रंजन कराववा कुतु हुलपेदा करवा दक्षिना भेगी करवानू साधन मात्र बनावीने मुकी दिदोचे आ प्रकृया द्वारा ते ओलोकोने छेतरे छे आने लोको आ छेतर पिण्डी मा आवी पन जाये छे आने उल्टी प्रकृया बनावी दिदी छे के ते मात्र पाठ करीलो सामबढ नर पोँची जाय स्वरग मा आपने बतावूं पड़ से के रामायन ने मात्र पाठ करवासी कसुँ थेशने जी सामबढ ये छिए जे वाची ये छिए येने आच्रण मां पंड़ावी तो जी कल्यान थसे रामायन ने बद्दी ज प्रेर्ण आच्रन मा उतारवा योग्य छे। तो भगवान निवात पन ना मानवी जुए। तमें मोटाचो तो उचीत वात मानशो। सामड़वाथी मुक्ति नहीं ठाए। मुक्ति तो त्यारे ठासे जारे तमें जीवन मां अप्रेर्णावोंने धारण करशो। आपने जो एउँ इच्छी है कि आपना पालोशियोन व्यवहार आपना प्रत्ति सारोर है। तो ते पहला आपने आपनो व्यवहार बराबर करवो पर से। जो तमें इच्ता हो कि समाधिना लोको आपनी इज्यत करे। तो तमारे पोताना तरप्थी पोतानों सुधार करवो पर से। महापुरुषो जे आचरण करे छे, नाना लोको पन तेनू अनुसरण करे छे। गांधी जीए चर्खो चलावियो, तो जोत जो तामा बदा देश्यो आशिवहे एनू अनुकरण करे छे। सारो व्यक्ती उत्तम आचरण करे छे, तो ते असंक्यो माटे प्रहिणा प्रत्बनी जाये छे। भगवान रामना राज्यमा आउज थयू। भगवान राम राजी गादी पर बेठा तो सव लोको ना कस्तो दूर थई गया। मनुष्यना दूर गुणो जी कठणाई पेदा करे छे। दोस दूर थाये, तो कठणाई पन घटी जाये छे। राजान व्यवार समानतानू हसे, तो जी प्रजाजनो पन समानतानू व्यवार करे छे। मोटो छू आ नानो छे। ज्यां सुधिया बाओ जडवाई रहे से, त्यां सुधि राग द्वेस जडवाई रहे से। ज्यां विशमता छे, त्यां ते इर्षा द्वेस पेदा करे छे। अप्रादो ए दिवसे अटकी जसे, जे दिवसे समानता आउसे। जाती वाद रहेशे त्यांसुद भागला रहेशे एक नूमो खुलू रहे औने बिजा नूमो बंद रहे तो विशम ताज रहेशे राम नू राज्ये आवियों तो बधीज विशम ताओचा लिगेगी शुमंत जारे भगवान राम ने वन ममुकवा गया त्यारे गंगा पार करावनार केवट भगवान रामने गंगा पार करावया केवटे भगवान रामने गंगा पार करावया छे तो भगवान केवा लागया लो भाई आ भाडू लेईलो केवटे ना पाली दिदीचे उन धन्य थही गयो, आप मारा घेर चालो त्या भोजन कर्यो, केवट स्रियाम चंद्र जीना विचारो जानता हाता, एतला माटे आ बदु कई रहाचे, आ धरती आ संसार बदु आपनू जी छे, उन तो अलकी जाती नोचे, तमे घरे आवो, भगवाने कईू, मने चवदु व पर्ष्णो वन्वास, बिजू मुन्यो ना जेवो वेश, अने त्रिजी आगन्या एछे, के आहार पण एटलो ज लेवो, जे मर्या दित होर, केवट केवाल आगया चे, आप ज्या रेशो, त्यावो जूपडी जल्दी बनावी आपीश, मने पन साथे लेलो, हूँ त्यारे भगवान बोल्या, चाल, तू पन चाल, बदा साथे मडीने रहीशू, मडीने भोजन करीशू, बदा हाली मडीने भोजन बनावीशू, भगवान रामे अहीं जाती भेद करयो न थी, तेमना समान्तान अव्यवार थी पन, आपने प्रेर्णा लेवी जोई, के भास जाती वाद, तथा प्रांत वाद, आब दिक कुरुपर थाओ, समाज माटे राक्ष समान चे, तेने समाप्त करविज्यो ये, इस्वरे मात्र इंसान बनाव्या, आपने उच निचना धन्धा चलाव्या, मानव मात्र एक समान, एक पिता की सव संता, मनुष्य मात्र प्रभ ने पात्रावद, दिव्य प्रेर्नाव समान तानी चे, बाला मानसो बिजाना हित माटे सदाय काम करेच, भगवान रामनुँ चरित्र हतु, ज्यापन जता, त्या एवाज लोको आवी जेता, जे गाम मा भगवान राम जता, त्या स्रेष्ट व्यक्तियो एक्ठा थे जेता आता, जेने व्यक्ति तो आकर्शक होई छे, तेनी पाथड हजारो व्यक्तियो थे जाये छे, गांधी जी, स्वामी विवेकानन, स्ट्रेष्ट पुरुसत्तो ना मालिक अता, एकले तो सवलोको तेमनी पाथड पाथड चालता आता, भगवान राम ज्या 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 ज्यत तेमना गुणोंनी प्रसं साथ तियते, भगवान रुश्यो ना आश्त्रम मा जाये छे, तो तेमने सास्टांग दंडवत करे छे, राजकुमार मोटो नथी होतो, मोटो होई छे समाज सेवी, त्यागी, तेव बधाने प्रणाम करे छे, आने कहे छे, आपनी सेवा तो न कर जंदन करूँचू, भिल लोकों कहे छे, आमें तमारी मदद करी छे, जंगलो मवाग, चित्ता क्या-क्या रहे छे, गुपाओ, गुफाओ क्या-क्या छे, ए बधु आमें जोयेलूच, आमें तमने बधु बतावी छे, आमें नहीं होतो, आमारु कुटुम मदद करत, राम मानस्ती भलमन साई पेदा थाये छे, दुराचारी थी दुराचार पेदा थाये छे, आने क्रोधी थी क्रोध पेदा थाये छे, सारा मानस्ती बदा खुश रहे छे, रामचंद्र जी ज्यांजया रेता, त्यां त्यां आसपास ना जाड छोडवा पन खुशी थी लेराई तेमने बदाने पोताना कुटुम्बी मानता हाता। आ वसुदैव कुटुम्ब खमनी भावना अपना बदानी अंदर पन जो आवी जाये। तो रामायन वाच्यू अने सांबड़ू सार्थत्त जाये। सारा मानसों सारा मानसनी पासे चाल्या जायेचे। मनुष्य कमजोर होए तो पन दूर्गुन सामे लड़ू जोए। अनिती वत्षे तो समगरु दुनिया मा फेलाई जैसे। रामचरित मानसे बतावे चे। के व्यक्ती गम्मे तेतलो दूर बढ़ होए। पन बुराई प्रत्तिय तेने लड़ू जोए। राम भक्त ये नथी के पाडोस मा पाप्त तो रहे औने पोते सिता राम सिता रम जब तो रहे। निशाद राज बेठा आता। तेमने भरत जीने सेना सहित आउता जोया। शंका थाई। के ते राम लक्ष्मन ने महरवा आवी रहा चे। त्यारे एक विचार मन मा आवे हो के गरमा गोशी ने क्यांक मरी गया तो बीजी बाजुईचा रावे हो के कर्तव ये नुपालन करवा माटे उबा थमू जजोये। भरत ना मन मा कपट छे। निशाद विचारियों के बधा गाम वाडाने कुटम वाडाने बोलाविये औन भरत ने रोक्ती देए। शेना सहित पाणी मा शक्ता नथी, मर्वानी तैयारी करीने जाओ। शाधन तो आपनी पासे कसू नथी, छता पन हूँ तेमने मारा जियुता पार नही थवा दो। आपने पन दुर्गुण प्रत्ति आविज रिते धर्मनी रक्षा माटे हम्मेशा तैयार रेमू जुए। भगवाननी भक्ती कैक उच्छाह लईने आवेचे, एक नसो लईने आवेचे, दारुडियाने दारुथी नसो आवेचे, एवी जिरिते भक्तने भक्ती नो नसो आवेचे, जे नामन मावा विचारो न थी आवता, ए भक्ती केवी, मातर तिलक लगावूं ए भक्ती नथी, एक व्यक्ती पर पड़े चे तो बिजो बेशी रहे चे शो पत्थर दिल चे तमारू अहल्या जे पत्थर नी आती ते पण तरी गई आती भगवान ना चरण परसी ने आपने पण भगवान नो अडि जात तो आपने पण पत्थर माथी मानस्त मनी गया हो आजे शो शिताविलाप नथी करिये शो दहेजनो दानव आजे श्त्रियोन नथी बर्खी रहेए शो आपने तेना तेना ते दुख थाए चे आपने तो सीनेमा जोई एची ए पत्ता रमिए ची आपने दुनिया थी शो लेवा दिवा जो तमे भगवान रामनी कुरूपा पा पाम्वा माजता होई तो समाजनी कुरुतियो सामे लडो, दहत सामे लडो व्रद व्यक्ति आखो दीवस विचारता रहेशे के मोटा दिक्रानें आटला रुपिया पैसा आपीस बस मोहना विशे माज ताणावाना मणता रहेशे राम आयन सामे जो जाटायू व्रद हथो विचारी रहयो हतो के मर्वूं जी छे तो सारा काम मा मरीश। बिमारी थी मर्वानों सुप हाय दो रावन सिता जीन लई वायू मार्गी जई रहयो तो जटा यू ये आँख काडी ने कईूं बेटा सिता उँँ आवी रहयो छूं डर जे नहीं खुब जोर थी दोड़े होचे अने चाचो मारी मारी ने रावन ने हेरान परिशान करी नाखे होचे रावने तलवार काडी पांको पांखो कापी नाखी परंतु जटा यू धन्य थी गयो अनितियोनों सामनों करता करता लोक मंगल माटे जो सरिर पन जतू रहे तो तेना थी मोटू श्मारक बिजू कईू होई सके जेवी रिते जटायू नमनमा विचारों उठ्या एवी जी रिते दरेक मनुष्यना दिलमा उठ्वा जुए अनितियने अन्याई प्रते एवाज विचारा उठ्वा जुए रामचंद्रजी बद्धिज विशमताओने दूर करता रहा शबरी बिलडी हती छता तेने गर पन वगर बोलावे गयाज सबरी रुष्योना आश्रम मा जवाना रस्ता पर जाडू आड़ती हती कारण के रुष्योना पगमा काटाओन वागे आतनी निश्वार्थ सेवा भावना आती जैने भगवान ने पोताना गयर बोलावी लिधा तमे पड़ सबरी ने जेम समाज मा फेलाएला काटाओन ने हटावानो प्रेत्न करत तो भगवान तमारे जेरावी जाड़त परंतु संकिरन स्वार्थ परता खुद गर्जीमा मरनारा व्यक्तियो रामने वस्मा करवा मागे छे आ बद्दू जिनकामू छे राम बिलडी शबरीमाना आस्त्रम मा पोहँचे आछे बिलडी बोर चाके छे औने एठा एठा बोर मारा रामने खवडावे छे आजकाल कयो ब्रामन बिलडी ना घरे खासे अने एपन एठुआ पायलनु बोर आज आवो मिथ्या अहंकार विक्षी रहो चे जाती नी ब्रामन नही जाती थी ब्रामन नही पन कर्म थी ब्रामन थवाये चे एको आनर सुग्रिवनों सेवक अतो सुग्रिवनों गुप्त चर्बनीने फर्तो अतो रामचंद्र जी ए अनुमान जी ब्रामन नो वेश लई वेश धरीने मल्या चे तो रामचंद्र जी ए पूछिऊंचे ब्रामन नो वेश बनावयोचे अने प्रणामपण करता फरोच रामचंद्र जी खूब अस्याचे अने बोल्याचे हे पंडित महाराच अमें तमारीज शोध करिवे आता ब्रामन नो वेश पेरवो आसांचे पर तेनी जवाबदारी निभावी बव मुश्केल चे जे सुग्रिवनो सेवक बन्यो हतो ते वाणर जारे रामचंद्र जी ना संपर्क मा आवयो तो एवो बनी गयो कि जैने विशार समुद्र ने पार करिली दो महापुरुष्णा संपर्क मा आवी ने भगवान ना काम मा जोडाई ने साधारन मानस्पन महामानव बनी जायेचे भगवान राम हनमान जीनी निश्वार्त भक्त जोईने कहेचे उन तारो उपकार केवी रिते चुकूँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ आजे तम्मे जुओ छो के भगवान रामजीती वधू अनुमांजी ना मंदिरो छे आनुमांजी नी परोपकारी निश्वार्थ साधनानु फड़ छे सेवानु फड़ छे रामपंचायत मापन अनुमांजी सम्मिलित छे एक भगतने एक देवदूत आकासमा देखायो जेना आथमा एक पुस्तक अतों भक्ते पूछूं आपुस्तक मा सो चे देवदूते कईऊं आपुस्तक मा भगवाण ना भक्तो नु नाम चे। भक्ते खोबज उत्षुकता थी पूछिएं, शुँ आमा मारू नाम पणचे, देवदूत कईउं? ना, आमा तमारू नाम नथी, भक्त ने गणो दुख थैउं, उन दुखियार आओनी स्येवा, परोपकार, दया, त्या आग, करूना थी भगवान नो भक्तो छुँ, तो प पचेक बिजो देवदूत फरी देखायो, तेना आत्मा पने एक पुष्टक अतो, भक्ते पूछिएं, आमा कोणू नाम लख्यों छे? देवदूत बोल्यो, आ पुष्टक मा एमना नाम लख्या छे, जेमनी भक्ती स्वयम भगवान करेचे, आ पुष्टक मा ए भक्तनु नाम सवती पहलू अतो, कभीरा मन निर्मल हुआ, जैसे गंगा नीर, पीछे पीछे हरी फिरत, कहत कभीर कभीर, स्रेष्ट आचरन, सदाचारी, कर्तव्य परायन, परोपकारी, सुद्ध पवित्र जीवन, भग्वान ने खुष्ट करवानी रितो छे, शाली ग्राम यहमने सु पारूतार से, आपने सुद्ध भावनाओज आपनने पारूतार से, लोबी लोको नमनमा विशमता हाती, परंतु रामचंद्र जीनमनमा विशमतानो थी, एमना राज्यमा एटला बदा सुख, सांतिती बदा लोको रहता हाता, बदा मार्शो एक बिजा साथे प्रेमन प्यार थी रहता हाता, धर्मनु पालन करता हाता, जे मान सारू आज्यमन करेचे, तेनी पर देवी देवताओनी खूब कुरूपा वर्शेचे, पन रामनी आग्न्याओने जे मान से, ते जे रामना प्यारा बनी सक्षे, नई माने तो अप्रिय गणा से, तमारी इच्छा उपवर छे, कि तमें भगवानना प्रिय बन्वा मागो छो, कि अप्रिय वालो नथी के जे रामायने नो पाट करेचे, प्रिय तो हेचे, कि जे तेना अनुशाशननुनू, तेमनी आग्न्याओनू, तेमना नियमोनू पालन करेचे, भगवानने कहेचे, उन जबर जस्ती नथी करतो, जेवी तमारी इच्छा होयें करो, जेव कुमार्ग परचालेचे, ते दुख भगवेचे, औने माथू पचाली पचाली ने पस्ताएचे, क्यारेक भाग्येन दोस्त देचे, औने क्यारेक राहू केतु शनीने दोस्त देचे, आ सरिनू उदेशे ए नथी, के थोड़ा विशय भोग मा नस्ट करी देए, वासना त्रुष्णामा पोतानो जीवन समाप्त करी देचे, तेव अम्रुत ने अम्रुत ने आपीने जेर लई जायेचे, चोर्यासी लाख योनियों मा बटकी बटकीने मनुष्य जीवन भगवाने उपहार स्वरूपे भेट आपियोंचे, खुब ज़ सव भाग्य थी आ जीवन मड़ियोंचे, छता पन अपने उने मेडवीने आतमानु कल्यान न करिए, तो आतमा हत्याराज कहवाई शे, आपनने रामायन आज बहुधा पेशे, कि आपने आपने आपनु जीवन मेडवीने, आपने आ जीवन स्रेश्ट कर्म अने आच्रन द्वारा आत्मकल्यान नी वाद पन विचार्वी जुए त्यारेज भगवान नी कुरुपा थसे आप बदू जे रामायन शिख्वे छे पस्तु जैगुर्ट